नमस्कार दोस्तों BSc Agriculture चैनल पे आपका स्वागत है। तो आज हम बात करने वाले हैं solar insect trap के बारे में, जो कि एक इंसेक्ट पेस्ट मैनेजमेंट का एक कारगर तरीका है। दोस्तों, इसके नाम से पता लग रहा है कि solar insect trap यानी कि सौर ऊर्जा चलने वाला कीट पतंगों को पकड़ने वाला यंत्र, solar insect trap. दोस्तों, इस ट्रैप की मदद से हम अपनी क्रॉप्स को प्रोटेक्ट कर सकते हैं नॉक्टर्नल हार्मफुल इंसेक्ट्स जो कि हैं। नॉक्टर्नल का कहने का मतलब है वो इंसेक्ट जो कि एक्टिव रहते हैं नाइट टाइम, रात के समय में जो एक्टिव रहते हैं, चाहे वो छोटे इंसेक्ट्स हो या एडल्ट इंसेक्ट्स हो, फ्लाइंग निम्स हो या एडल्ट इंसेक्ट्स हो, जैसे कि लीफ फोल्डर जिसको हिंदी में बोलते हैं पत्ता लपेट, या स्टेम बोरर मोथ यानी तना छेदक मोथ। अब मोथ का या फ्रूट बोरर मोथ या फल छेदक मोथ बोल सकते हैं हम इसको। मोथ यानी एक तरह के वो पतंगे जो बटरफ्लाई की तरह दिखते हैं, लेकिन उनके जो पंख होते हैं वो ब्लैक एंड वाइट की तरह होते हैं, यानी रंगहीन आप बोल सकते हैं उसको, या ब्राउनिश होंगे या वाइट होंगे, इस तरह से वो दिखते हैं, दिखते बटरफ्लाई की तरह हैं। हॉपर्स हो गए, फ्रूट वीविल हो गए, बीटल्स हो गए, इन सभी की पॉपुलेशन को कंट्रोल करने में ये solar insect trap बहुत ही कारगर है, जैसा कि आपको वीडियो में भी दिख रहा होगा। और इससे क्या होगा कि आपकी ना सिर्फ एडल्ट पॉपुलेशन जो अभी आपकी क्रॉप को खराब करती है वो कम होगी, और इसके साथ साथ जो आने वाली प्रोजेनीज हैं इन इंसेक्ट्स की वो भी कंट्रोल हो जाएंगी। उन आने वाली जो प्रोजेनी है, आने वाली इनकी जो पॉपुलेशन है वो भी कंट्रोल में रहेगी, वो बढ़ेगी नहीं। और दूसरा इसका फायदा ये है कि इससे आपको अगर आपकी क्रॉप कोई इंसेक्ट खा रहा है और आपको नहीं पता लग रहा है कि कौन सा पेस्ट है ये, कौन सा इंसेक्ट है जो पेस्ट की तरह है, तो आपको उसके आइडेंटिफिकेशन में मदद मिलेगी जब आपको ये दिखाई देंगे इस ट्रैप के अंदर जब आप इसको यूज करेंगे। तीसरा, अब इसके अंदर येलो पेन लगा हुआ है, पेन यानी जिसमें ये इकट्ठा होते हैं, तो येलो रंग का आपको भी पता होगा कि इंसेक्ट्स येलो रंग की तरफ, पीले रंग की तरफ अट्रैक्ट होते हैं, इसलिए इसको जो पेन है वो येलो है। और जो अल्ट्रा वॉलेट इसके इसमें लैंप लगा हुआ है, जो इसके अंदर बल्ब है वो अल्ट्रा वॉलेट है, यूवी रेडिएशन को छोड़ता है। अब जो यूवी रेडिएशन है जो ये बल्ब छोड़ेगा उससे नॉक्टर्नल इंसेक्ट्स होते हैं जो रात को एक्टिव होते हैं वो इसकी तरफ आकर्षित होते हैं बहुत ज़्यादा। तो होगा ये कि जब इसकी तरफ आकर्षित होंगे तो इससे टकराएंगे और टकरा के सीधा ट्रैप के अंदर गिर जाएंगे, यानी येलो पैन के अंदर गिर जाएंगे। ठीक है, अब ये जो तरीका है ये ऑर्गेनिक तरीका आप इसको बोल सकते हैं। अगर आप ऑर्गेनिक खेती कर सकते हैं या फिर अगर आप केमिकल खेती भी करते हैं तो भी ये कारगर तरीका है इंसेक्ट्स को कंट्रोल करने में बिना केमिकल की स्प्रे किए। तो केमिकल रेजिड्यू जो आपके खेत में या आपकी फसल में या जो फूड में आ जाता है, एक्स्ट्रा केमिकल आ जाता है जो, उसमें कमी आएगी। और इस प्रोडक्ट में कोई मेंटेनेंस की जरूरत नहीं है, फुली ऑटोमेटिक है। ये अपने आप ही जब सनसेट होने लगता है तो वो स्विच ऑन हो जाता है, उसके बाद चार घंटे लगातार चलता है। अब इसकी कीमत की बात करें तो ये अड़तालीस सौ रुपये पर यूनिट है इसके बीच में है, ठीक है। तो और अब आप बोलोगे कि एक एकड़ में कितने लगते हैं, तो एक एकड़ में एक ट्रैप काफ़ी होता है अगर आपने अच्छी फेयरली गुड प्रोटेक्शन इसकी करनी है। और प्रिकॉशन आपने ये रखना है कि जो solar insect trap जो पैनल है, सोलर पैनल है, उसको आपको साफ रखना है, किसी भी शेडो वाले एरिया में नहीं लगाना है इसको। और जो इसमें टब है या जो पैन है, येलो पैन है, उसको आपने आधा पानी से भर देना है, या फिर उसमें आप ये भी ऐड कर सकते हैं, सोप पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। अब सोप पाउडर क्या है, ये डिटर्जेंट होता है, सर्फ एक्सेल या जो भी डिटर्जेंट आप यूज़ करते हैं, या आप केरोसिन भी इसमें थोड़ा डाल सकते हैं। और आपको ये जो ये पानी है जो टब में है, इसको आपको दो, एक या दो दिनों में चेंज करना होगा। ये डिपेंड करता है कि आपके खेतों के अंदर इंसेक्ट कितने हैं, हार्मफुल इंसेक्ट्स कितने हैं। अब इसकी क्वेश्चन ये आता है कि इसको आपने किस तरह से इसकी हाइट एडजस्ट करनी है खेतों के अंदर। आप अगर आप लगाएंगे तो वेजिटेबल्स के लिए इसकी हाइट रखेंगे आपने तीन फीट रखनी है ग्राउंड लेवल से, फ्रूट्स के लिए पाँच फीट, और अगर सीरियल क्रॉप्स हैं जैसे पैडी है या धान है उसके लिए चार फीट आप रख सकते हैं ग्राउंड लेवल से। तो इसकी पोजीशनिंग अगर आपने जो सोलर पैनल है उसका जो पैनल है उसको धूप की तरफ कैसे रखना है, देखिए दोस्तों जून अगर दिसंबर महीना है तो, तो आपको पता है कि ठंड के टाइम पे जो सूरज है वो थोड़ा साइड से निकलता है, ठीक है, ईस्ट से जब वेस्ट जाता है थोड़ा साइड से जाता है, जबकि जून के टाइम में बिल्कुल ऊपर से जाता है सूरज। तो जब दोपहर के समय जो सूरज होता है उस डायरेक्शन में हमने 90 डिग्री में इस पैनल को रखना है, 90 डिग्री होना चाहिए सूरज की डायरेक्शन की तरफ, ठीक है। यानी आप साउथ डायरेक्शन में रख सकते हैं, साउथ ईस्ट डायरेक्शन में भी इसको थोड़ा टिल्ट करके रख सकते हैं। और ये ध्यान रखना है कि इसमें किसी भी तरह की शेड ट्रीज की नहीं पड़नी चाहिए या टॉल ऑब्जेक्ट्स की, ठीक है, ताकि ये मैक्सिमम अमाउंट सनलाइट का अब्जॉर्ब कर सके, जो कि होता है आठ घंटे, जिससे कि ये चार्ज रहे या चार घंटे तक इजीली काम कर सके, नाइट टाइम में लॉन्ग टाइम तक काम कर सके। तो ये आपकी पोजीशनिंग और इंस्टॉलेशन बता दी आपको, कितने रुपए प्राइस का ये पड़ेगा एक यूनिट, और कितने एकड़ में कितने लगते हैं, क्या प्रिकॉशन रखें, ठीक है, और कौन-कौन से जो इंसेक्ट से आपको ये कि आपकी फसल को बचाएगा, वो सारा आपको इस वीडियो में बता दिया गया है। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, नमस्कार।